अब Guru Randhawa ने कर दी सबकी बोलती बंद। भरी महफिल में उन्होंने Shehnaaz पर जो कहा, भाई अच्छे अच्छों की बोलती बंद हो चुकी है। क्या कुछ कहा है उन्होंने, पूरी बात बताएंगे आपको अपने इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Shehnaaz Gill इंडस्ट्री में लगातार काम कर रही हैं और ऐसे में वो बहुत सारे लोगों से मिलती हैं। जब जब Shehnaaz शूट करती हैं, कोई मूवी के लिए ऑडिशन पर कहीं जाती हैं या फिर किसी शो पर शिरकत करती हैं या फिर किसी इवेंट पर पहुंचती हैं, बहुत सारे लोगों से उनकी मुलाकात होती है, बहुत सारे लोगों से जान पहचान बढ़ती है, पिक्चर्स भी बहुत सारे क्लिक किए जाते हैं। ऐसे में दोस्ती अगर कही जाए तो वो बहुत कम लोगों से होती है। ऐसे में Shehnaaz Gill की दोस्ती हुई है Guru Randhawa से और Guru Randhawa और Shehnaaz Gill की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री को भी बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। जब जब इनका कोई सॉन्ग आता है ना, देखते ही देखते बहुत सारे व्यूज़ पा जाता है और फैंस के दिलों में एक खास जगह भी बना लेता है। फैंस हमेशा ही Shehnaaz और Guru Randhawa को साथ में देखना पसंद करते हैं, उनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। रील वीडियोस भी बहुत सारे आ चुके हैं Guru Randhawa और Shehnaaz Gill के। ऐसे में बीते दिनों Shehnaaz Gill और Guru Randhawa का एक सॉन्ग आया था मून राइज, वो भी बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। अब आप ये तो जानते ही हैं कि Shehnaaz Gill भी बहुत सारे शोज़ कर चुकी हैं, Guru Randhawa भी बहुत सारे शोज़ करते हैं और अभी भी एक स्टेज परफॉर्मेंस देने गए हुए हैं Guru Randhawa और वहीं पर उन्होंने मून राइज सॉन्ग गाया और Shehnaaz Gill को भी मेंशन किया और Shehnaaz Gill को एक खास अंदाज में Guru Randhawa हमेशा मेंशन करते हैं। और यहाँ पर Guru Randhawa ने Shehnaaz के लिए कहा कि मून राइज सॉन्ग मेरी फेवरेट, मेरी प्यारी दोस्त Shehnaaz Gill और मैंने मिलकर गाया है। तो इस तरह से जब मेंशन करते ना Guru Randhawa तो बहुत ही अच्छा लगता है और भरी महफिल में Shehnaaz का नाम वहां पर इस तरह से गूंज उठा, इस तरह से तालियां बज उठी, मानो Shehnaaz Gill ही परफॉर्म कर रही हो। तो यहाँ पर Guru Randhawa ने जिस तरह से Shehnaaz Gill को मेंशन किया, बहुत ही अच्छा लगा ये देखकर कि भाई दोस्ती हो तो ऐसी हो, इतनी गहरी हो। तो Shehnaaz और Guru Randhawa हमेशा ही दोस्त रहेंगे और बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट इनके आने वाले टाइम में भी हम देख पाएंगे। हो सकता है कोई स्टेज परफॉर्मेंस भी दोनों के साथ में हो जाए। आगे आने वाले टाइम में बहुत अच्छी अच्छी अपडेट्स आप तक हम पहुंचाएंगे, तो कोई भी अपडेट मिस ना करें, जिसके लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बाकी आपका इस पर क्या है कहना, कमेंट में आकर हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। Thanks for watching guys.